तो आज हब प्राक्टिस से थर्टिफाइड कर रहें पैंक एंग सिंपल इंट्रेस्ट तो सिंपल इंट्रेस्ट कैसे फैंड आउट करना है हो देखें चलो पहले कोशन पर जाते आइट रेट ऑफ 10% पर आयनम यहाँ पे इसका मतलब समझलो पहले 10% पर आयनम मतलब एवरी 100 रुपीज पे आपको 10 रुपीज इंट्रेस्ट हो रहा है इसका मतलब क्या है आपको रहे जाते है ओर सिंपल प्रिंसिपल प्रिंसिपल को पूस्ट प्रिंसिपल प्रिंसिपल हुग है हैं तो है इन्ट्रेश क्यों है इंट्रेश जो दिया है हमें इंट्रेश इकोस टूटेश है इंट्रेश इस ती यह उन्हों नहीं दिया है अब है पता नहीं तो हम क्या करते हैं एक सपोज कर इंट्रेस्ट और इस तो शीक्स ताउजन पे हमें पता नहीं था इसलिए हमने एक अभी देखो यह हमें इंट्रेस्ट पता नहीं अगर हमें डिवाइड दिया है और उसका एक्वेशन सौल करना है तो अगर हमें डिवाइड दिया है और उसका एक्वेशन सौल करना है तो हमें उसका उल्टा करना पड़ता है अगर यहां पर दिवाइड दिया है तो हमें मल्टिप्लाइड करना है तो इस साइड को मल्टिप्लाइड करेंगे तो यह साइड को मल्टिप्लाइड करना पड़ेगा तो करते हैं तो मल्टिप्लाइड तो करते हैं तो यह साइड करना है तो यह साइड करना पर दिवाइड दो इन्टो छोग को यहां पे 6000 और यह 6000 कैंचल थाई यह साइड में में टा है है कि यहां पे आगर देखो तो यह जीरो जाएगा इधर का इसनल जाएगा यहां का यहां पे 600 इंटो वन क्वारा एंसर आएगा 600 ऐधर पफेला क्याSp audição मारा युवसर हो C for One Year ओके में संबुदिलिग häntregist डिं टेस्ट ओने मचान हमारी पूर्पोर नियर केıldट एस डीम मगरें उएm और वहला में को यह ए वन यह ऑगा, ओर खिक्स रुपए 6,000 ऐ सान accumulate ट्रीम में for one year interest will be 600 हो गया तो यह हमारा पहला कोश्चन हो गया अभी हम दूसर कोशन पे चलते है तो हमारा सेकंड कोश्चन है महेश डिपोजिटेट रुपीज एट थाउजन शुचंद्रेट फिप्टी इन बैंग अट रेट ऑफ शिक्स परसेंट पर आन्यम हो मच मनी विली गेट एंड एंड आउड इयर इन ओल तो यहां पर उनली इंट्रेस्ट नहीं पूचा है यहां पर टूटल अमोंट उसने प क्रिंटरेस्टेट नहें प्रिंसिप लश़ पंप्लास इंट्रेस्ट करना पड़त बड़ेगा रह्ですね है यहां पर ह इंट्रेस्ट कितना क्लप्लेट करनफें में इंट्रेस्ट कितना अ जुचा ने सधान है इस शिक्स रूपीज है ओक हंड्र रूपीज पर 6 रूपीज है तो हमें 8,650 पर कितना इंट्रेस्ट है उपरता नहीं तो सपोज इंट्रेस्ट और रूपीज 8,650 पर पता नहीं तो हमने आजू कर लिया एक्स हमें इंट्रेस्ट मिल रहा है एक्स रूपीज इंट्रेस्ट मिल रहा है तो अभी हम क्या करते हैं एक्वेशन बनाते हैं इंट्रेस्ट मिल रहा है इंट्रेस्ट मिल रहा है इंट्रेस्ट मिल रहा है तो अभी हमें इक्वेशन को सॉल करते हैं इक्वेशन को सॉल करते हैं समय देखो एक्स के नीचे जो अमोंट है उसको हमें क्या करना है उसको कैंसल करना है तो नीचे अमोंट है उसका मतलब है को अगर डिविजन को अबाउंट है और उसको हमें कैंसल करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा हमें इसको मुल्टिपिकेशन करना पड़ेगा दोनों साइड को ठीक है तो मुल्टिप्लाइड बोद साइड साइड बाइट थाउजनद सिक्षंद्रेट फिप्टी तो एक्स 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 तुट्था शिजग एक्वल्सक्पॉल्स तू आप उंट्रेट फिप्टी यहाँ पे भी मुल्टिप्लाइड ना पाण हम multiply रहे हैं तो यह 1,650 यहाँद कर रहे है यह यहाँपन फॉ पर यहाँद परे यह कि नहीं करते हैंFI यहाँदONA पे divided by 10 बच्चा है, तो हम पहले इन दोरों को multiply करते हैं, 865 into 6, तो इनका multiplication आएगा, 0 carry 3 हुआ, 3639 carry 3 हुआ, 51, ठीक है, 51, तो हमारा जो answer आएगा यहापे, 5190 upon 10, तो यहापे, 0 है, यहापे, 0, cancel हो जाएगा, और हमारा interest जो मिलेगा, हमारा interest जो आएगा, x equals to, therefore, x equals to 519, therefore interest, interest जो आएगा, 519, लेकिन उसने total amount पूछा है, वो last में कितना उसको पैसा मिलेगा, वो पूछा है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, principal amount में, यह जो interest है, वो add करना अगर, अगर only interest, अगर पूछते तो इतना ही मिलता, लेकिन उसको principal भी amount होना है, all money होना है, उसको, मतलब यह principal भी होना है, और यह interest भी, तो वो कितना होता है, वो जिखना है, so, total amount equals to, total amount equals to principal, जो amount invest होती है, यह हम borrow करते हैं, उसको principal amount भोलते हैं, और जो हम calculate कर रहे हैं, वो interest होता है, तो plus interest, principal plus interest, तो principal है हमारा, 8650 plus 519, हमें addition करने हैं, 8650 plus 519, sorry, 591 है, 519, 519, 1, so addition करना है, 9169, so, total, he will get, he will get, he will get, he will get, at the end of the year, at the end of the year, in odd, in odd equals to 9169, okay, ठीक है, तो इस तरह से हमारा, second question हो गया, third question करते हैं, अगर यह वीडियो आपको पसना आ रहे हैं, तो please वीडियो को like and channel को subscribe करो, चोलाँ हम, third question के तरब चलते हैं, तो हमारा, third question है, अहमारा, चाचा बॉरो रूपीज, 25,000 at 12% per annum for one year, what amount will have to return to bank at the end of the year, तो, हमार चाचा ने 25,000 बॉरो किया है, 12% per annum से और उनको total amount देको यहाँ पे भी total, total amount आपको पूरा end करना कितना है, वो पूछा है, मतलब interest भी कितना pay करना है, plus principal, principal amount हमारा 25,000, तो, दोनों मिला कि हमें कितना पे करना है, वो हमें पूछा गया है, ठीक है, हमें total amount return करनी है, only interest पूछते तो only return, sorry, interest बोलते हैं, लेकि हमें यहाँ बोला है कि total return कितना करना पड़ेगा, end of the year, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले interest calculate करना पड़ेगा, interest calculate करने के बाद, हम principal में interest add करेंगे, और फिर वो return करतेंगे, तो चलो, हम answer के तरफ जाते, यहाँ पर हमें, interest, interest और principal, rupees, hundred, is, कितना परसेंट है, उने को यह percent का मतलब ही होता है, hundred rupees, ठेक है, hundred rupees पर कितना interest है, अब का 12 rupees, so, हमें क्या करना है, अभी 25,000 पे interest calculate करना है, तो हमें वो पता नहीं है, तो हमें क्या करेंगे, suppose, interest on, interest on, rupees 25,000, bx, हमने आदून क्या है, 25,000 पे x rupees interest है, तो अभी हम क्या करते है, यह 25,000 का, जो यक्स amount है, वो पर ही calculate करना है, तो यक्स amount, वे 25,000 पे pay करना पड़ेगा, interest है, और हमें 100 rupees का interest है, 12 rupees पे करना पड़ेगा, 100 rupees पे 12 rupees है, 25,000 पे हमें कितरा interest पे करना है, वो हमें calculate करना है, तो अभी यहाँ पे, हमें नीचे जेको, यक्स के नीचे 25 है, तो हमें 25,000 हमें cancel करना है, तो 25,000 क्यांसल करने के लिए, हमें multiply, और दोनों साइड में multiply 25,000 करना ठीक है, जो, multiply, both the side, by 25,000, अगर आपको वीडियो पसना आ रहा है, तो प्रीज वीडियो को like करना मत भूलो, और चैनल को subscribe करो, ठीक है, लक्स अपोन 25,000 into 25,000, यह 25,000 into क्यों करना है, तो only a side में हम multiply नहीं कर सकता है, अगर करना है तो दोनों side में, equation, यह बता है कि दोनों side में करना है अबको, तो कोई effect नहीं होता हो, उसका मतलब, ठीक है, यह 25,000, यह 25,000 cancel हो गया है, ठीक है, यहाँ पर बस था है only a side, यहाँ पर आपका, यह 20 गया, यहाँ पर 20 गया, तो 250 into 12 करना है, तो हमें 250 करना है 0, 10, 1 करिवा, 4 & 1, 5, 0, 5, 2, 0, 0, 0, 0, 1 करिवा, 3, यहाँ पर इए ठीक है, वनकलेपरका Hmara ओन्याओ, तो हमारा interest हमारा 3000 आ गए है तो अभी हमें क्या करना है total amount उसको कितना return करना है वह दिखना है तो total amount का formula है total amount equals to principal plus interest principal क्या amount है यहाँ पे हमारी 25,000 interest है हमारा 3000 आ गया अभी हमारा total हमारा गया है तो हमारा answer आ गया है 28,000 तो हम एक sentence लिखेंगे what amount will तो return to the bank amount will have to have to return to bank and end of the year and end of the year return कितना आएगा हमारा rupees 20 हमें total 28,000 return करना पड़ेगा इस तरह से हमारा third question हो गया है हमारा fourth and last question करते हैं चल्ट करते हमारा fourth and last question किसन राउ wanted to make a quad in his film he borrowed rupis 35,250 from a bank at an interest rate of 6 percent per item तो उसका rate of interest जो है 6 percent है how much interest will have to pay to the bank at the end of the year तो जुनों नहीं यहापे only interest पूछा है आपको total amount return करने के ज़रूरत नहीं तो हमें 35,250 पे कितना interest होगा वह आपे find out करना है और बताना है ठीक है चलो तो हम answer लिखते है और principal रूपीज हंड्रेड इंट्रेश इस देको पर आपर सेंट पर आइनम कितना रिया पर सेंट पर आइनम 6 दिया है तो इंट्रेश इस रूपीज 6 तो अभी हमें और 35,250 पे इंट्रेश कितना होगा वह हमें find out करना जो कि मैं पता निक हैं तो हम आजू कर रहे है सपोज इंट्रेश और इंट्रेश और इंट्रेश और 35,250 पे इंट्रेश हमने आज़र कर लिया है एक्स रूपीज है अभी हम क्या करते हैं इसको एक्वेशन को स्वाल करते हैं ठीक है तो एक्स अब अमोंट आफ इंट्रेश मिलेगा हमें 35,250 पे हमें 100 रूपीज पे कितना इंट्रेश है 100 रूपीज पे हमें 6 रूपीज इंट्रेश मिल रहे है तो अभी यहां पे जो 35,250 है हमें बता ही है दोनों साइट में मुल्टिप्लाइ करना है हमें एक्स में रहे है मुल्टिप्लाइ बॉट दस्टाइट साइड बाइ 35,250 रूपीज पे क्या जाएगा यस 35,250 इंटो 35,250 इकोस तो 6 अपन 100 35,250 फिल क्या करना है यह 35,000 25,250 इंटो जाएगा यहां का एक-0 एक्वेशन में एक्स इकोस तो क्या बसता है 6 इंटो हम एक्वेशन बना लेते हैं यहां पर एक्स इकोस तो क्या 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 रिमेनिंग है इंटो 6 त्री फाइव तू फाइव और डिवीजन में हमें 10 मिलता है यहां पर आपको कैंसल कर सकते हैं यहां पर लंबा कर रहा हूं पहले में मुल्टिपिकेशन कर रहा हूं इनका मुल्टिपिकेशन कर रहा हूं कर रहा हूं तो यहां पर एक जीरो है यहां पर एक जीरो है और हमारा जो इंट्रेस्ट आ गया है आ गया है जो इंट्रेस्ट आ गया है घ्सट 2115 देरफों इंट्रेस्ट 2115 अ गया हमारा हूं कर दो इंट्रेस्ट इकोस इकोस्तो आ प्लिको इंट्रेस्ट इकोस्तो 2 x equation 2 1 1 5 वे चंते ह्या क्या पोला है हो मुछ इंडेट वील रषी पेड यू आवाओ इंडेट he will pay interest to the bank to the bank rupees 2115 so 2115 हमारा interest है वह हमें पे करना है इस तरह से हमारा वीडियो को Like करो और चैनल को सस्क्राइब करो कुछ अलग कोशन से बुक के बाहर के कोशन से वो भी सेंड करो अगर डाउट वो मैं आपको आपके करने की कोशिश करूगा एक सेपरेट वीडियो बना के ठीक है वीडियो रिखने के लिए धन्यों